नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज हम बनाने जा रहे हैं chai masala. So let's get started.
यहाँ पे मैंने GINGER पाउडर मतलब सॉल्ट पाउडर लिए है 45 ग्राम। इलायची लेने हैं हमें 23 ग्राम। काली मिर्च लेनी है हमें 11 ग्राम। 2 ग्राम लेंगे JAIPHAL। लौंग लेनी है 11 ग्राम और दालचीनी लेनी है 11 ग्राम। पैन को मैंने स्लो पे रखा है। इसमें हम डालेंगे काली मिरी, उसके बाद लौंग, अभी हम डालेंगे इलायची और डालेंगे दालचीनी। दालचीनी को थोड़ा सा हम कूट के डालेंगे तो भी चलेगा। अभी ये सब चीज़ों को हमें सिर्फ गरम करना है। मैं आपको बार-बार बता रही हूँ कि ये सब चीज़ों को हमें सिर्फ हाथ को ये सब चीज़ गरम लगनी चाहिए, मतलब हाथ में लेंगे तो चटका लगना नहीं चाहिए, सिर्फ हमें गरम करना है। यहाँ पे मैंने आपको 100 ग्राम का मेजरमेंट दिखाया है। 1 केजी का और 100 ग्राम का दोनों का मेजरमेंट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल डाल दूँगी। मतलब आपको सेलिंग करना है, ये देखिए सिर्फ गरम लगना चाहिए हाथ को। अभी तक ये मसाले गरम बिल्कुल भी नहीं हुए हैं। एकदम गैस को स्लो पे ही रखना है। आपको अगर सेलिंग करना है तो 1 केजी का मेथड भी यही सेम है। अभी तो समर सीज़न चालू है तो सिर्फ हम मसाले को 3-4 दिन धूप दिखाएंगे तो और पीसेंगे तो भी चलेगा। मसाले को हमें खुशबू आने तक बिल्कुल भी नहीं गरम करना है, सिर्फ हमें इसका मॉइस्चर निकालना है। chai masala powder ये केजी के रेट से 300 रुपये केजी तक बिकता है। डिपेंड आपके इधर मार्केट में कितने में सेलिंग होता है। ये देखिए मैं हाथ में इजी से इजीली ऐसे पकड़ सकती हूँ। ये देखिए इतने ही गर्म करना है हमें। अभी इसको हम प्लेट पे निकाल देंगे और उसके ऊपर एक कपड़ा रखेंगे और उसमें निकालेंगे, क्योंकि मसाले गर्म रहते हैं तो मॉइस्चर पकड़ सकता है। अभी इसमें डालेंगे JAIPHAL। गैस को मैंने बंद करके लिया है और सिर्फ हमें JAIPHAL को ऐसे 2 मिनट के लिए सेक के लेना है। अगर JAIPHAL में भी कोई मॉइस्चर रहेगा तो वो निकल जाएगा। सिर्फ हमें इसको ऐसे गर्म करके लेना है। गैस मैंने बंद किया है। JAIPHAL गर्म हो गया है, अभी इसे, इसको हम निकाल के लेंगे। मसाले अच्छे से रूम टेम्परेचर पे ठंडे हो गए हैं। अभी इसको हम पीस के लेंगे। ये देखिए ऐसे कपड़े में मैंने डाला था जब मसाले को सेक के लिया था।
अब इसको हम अच्छे से घुमा के लेंगे, पर हमें ज़्यादा टाइम इसको घुमा के नहीं लेना है, सिर्फ हमें चालू बंद चालू बंद करके इसको पीस के लेना है, क्योंकि मिक्सर में भी हीट पकड़ता है। तो इसके लिए हमें चालू बंद चालू बंद करके ही ये मसाले को पीसना है। उसके वजह से हमारे मसाले कड़वे भी हो सकते हैं। ये अच्छे से पीस गया है। अभी इसमें हम डालेंगे 45 ग्राम सौंठ का पाउडर, मतलब जिंजर पाउडर। इसको भी अभी हम अच्छे से घुमा के मिक्स करके लेंगे।
अभी हमें एक बाउल लेना है और उसके ऊपर एक छन्नी रखना है और जो हमने मसाला पीस के लिया था चाय का, वो हम इसमें डालेंगे और अच्छे से इसको छान के लेंगे। अगर आप घर पे ही घर के लिए यूज़ कर रहे हो तो आपको छानने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपको सेलिंग करना है तो आपको छान के ही फिर आपको पैकेट में भर के सेल करना है। ये देखिए, ये इलायची के और जिंजर पाउडर के रेशे रहते हैं। इसके लिए सेलिंग के टाइम पे आप छान के दीजिए।
चाय मसाला रेडी है। ये होममेड है तो आपके चाय में बहुत आधे से भी कम स्पून यूज़ कीजिए। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share, comment and subscribe to my channel. Thank you.